बासी रोटी खोले किस्मत का ताला, एक रोटी से चमकाएँ अपनी किस्मत। दोस्तों, इस संसार में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं होगा जो धन की इच्छा न रखता हो। हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वो उसे अपनी सभी इच्छाएँ पूर्ण कर सके। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन हो कि वो अपना गुजारा कर सके। धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं, वो धन पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। परंतु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर अतिशीघ्र धन कमाने की कामना करते हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाते। दोस्तों, ऐसा माना जाता है और कहा भी जाता है और कई लोगों में प्रमाण भी देखा गया है कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। दोस्तों, अगर आप भगवान को नित्य भक्ति करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन के अंदर बदलाव आते हैं, अर्थात आप अपने जीवन में उन चीज़ों तक पहुँच जाते हैं जिन जिन चीज़ों तक पहुँचने का आपने स्वप्न देखा है। आज हम उसी के बारे में आपको बताएंगे। निश्चित तौर पर मेहनत के बिना कुछ नहीं है, लेकिन आप अपनी मेहनत के साथ साथ छोटे से उपाय भी आपको करते रहें तो उसका लाभ आपके जीवन के अंदर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके जीवन में जैसा आप चाहते हैं वैसा आपको जल्द प्राप्त होता है। आज हम आपको बताएंगे यानी कि अपनी रसोई के अंदर जो आटा होता है उसके उपाय। आटा घर में होता है खाने पीने के लिए, यानी कि दोनों समय आटा, गेहूं का आटा घर में आप यानी कि रोटी बनती है। आटे की अगर आप रोटी खाते हैं तो आपको ये उपाय मालामाल बना सकता है। आटे की रोटी का यह उपाय आपको करोड़पति भी बना सकता है, आपके जीवन से घर से कंगाली को कोसों दूर भेज सकता है। दोस्तों, आर्थिक तंगी जरूरी नहीं कि गरीबी के हालात में हो। कई ऐसे परिवार भी होते हैं जहां आय के स्रोत अच्छे हैं और कई स्रोत होने के बावजूद वहां पर धन से जुड़े परेशानियां आने लगती है और रहती है। ऐसे में अक्सर जब अनावश्यक खर्च आ जाता है, अचानक कोई बीमार हो जाता है, कोई विपदा आती है तो जमा किया गया धन भी खर्च हो जाता है और व्यक्ति गरीब होने लगता है। कुछ ऐसी परेशानी होती है जिन्हें ज्योतिष शास्त्र के अनुसार धन का न रुकना बताया गया है। मतलब परिवार में धन आता है लेकिन वो बेकार जगह पर अपने आप यानी कि चला जाता है। आपको सोचा नहीं कि जिस जगह पर खर्च हो जाएगा तो उस जगह पर पर भी खर्च हो जाता है, तो इससे परिवार के अंदर आर्थिक तंगी आ जाती है और आपके परिवार के सदस्यों के बीच हमेशा एक कलह का कारण बनी रहती है, जिसकी वजह से आपको अन्य इच्छाएँ आपकी पूरी नहीं हो पाती। इसके विपरीत कुछ ऐसे परिवार भी हैं जहाँ आमदनी को स्रोत आते ही दूसरा रुक जाता है, अर्थात अगर आपके परिवार के अंदर कमाने वाले पाँच लोग हैं और पाँच आय के साधन हो, लेकिन जैसे ही खुशियाँ आए, दो के पास पैसे रुक जाएँ या आपके साधन घट जाते हैं, आय के जो आमदनी के साधन है वो घट जाते हैं, जिसकी वजह से आप जो सोचते हैं वो नहीं होता और आपको आर्थिक परेशानियाँ झेलनी पड़ती है। इसलिए आपको इन उपायों को ज़रूरत होती है और आपको इन उपायों को करना भी चाहिए ताकि आपके परिवार के अंदर खुशियाँ बनी रहे और आपको धन की दृष्टि से कभी भी कोई दुख नहीं देखना पड़े। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। अब बात करते हैं उपाय की। आपके उपाय आपको कैसे करने हैं? बहुत ही सरल है, आटे के साथ उपाय किया जाता है। दोस्तों, जब आप चक्की पर आटा पिसवाने जाएं, आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि शनिवार के दिन आपको चयन करना चाहिए। शनिवार के दिन घर के अंदर आटा पिसवाना बहुत अच्छा माना जाता है और पिसवाने से पहले आपको क्या करना है कि उसमें जो काले चने होते हैं वो डालने हैं। गुरु दोष अगर आपके जीवन में है, क्योंकि दोस्तों गुरु ग्रह धन के लिए बहुत ही अच्छा कारक माना जाता है और गुरु ग्रह व्यक्ति के जीवन में प्रसन्नता रह, प्रसन्न रहता है तो आपके जीवन में आर्थिक परेशानियां देखने को नहीं मिलती। इस वजह से गुरु ग्रह बहुत ही अच्छा माना जाएगा। तो आपको 100 ग्राम काला चना, 100 ग्राम तुलसी, दोस्तों 100 ग्राम आपसे संभव ना हो तो कम से कम 50 पत्ते तो तुलसी के होने चाहिए और दो दाने केसर के डाल दें। इसके अलावा कोशिश करें कि चक्की का पिसवा पिसवाया हुआ आटा घर के सभी सदस्य इस्तेमाल करें और इसे शनिवार के दिन ही पिसवाएं। इस उपाय से बहुत ही जल्द आर्थिक तंगी दूर हो जाती है और घर में धन आगमन के नए स्रोत खुलेंगे। इसके अलावा इससे सभी सदस्यों के बीच का कलह और मनमुटाव भी की जो स्थिति है खत्म हो जाएगी और घर के अंदर खुशहाली देखने को मिलती है। दोस्तों, अगर आप आर्थिक तंगी कंगाली का सामना कर रहे हैं और इसके साथ ही आपके परिवार के सदस्यों के बीच हमेशा टकराव रहता है, अर्थात घर परिवार के सदस्यों का आपस में लड़ाई झगड़ा या फिर परिवार के सदस्यों के बीच मनमुटाव या फिर विवाह की योग नहीं बन पा रहे हैं, आपके परिवार के सदस्य बड़े हो चुके लेकिन उनकी शादी नहीं हो पा रही या फिर आपको मनचाही नौकरी नहीं मिलती, नौकरी मिलने के लिए आपको बहुत ही जतन करने पड़ रहे हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। निश्चित तौर पर आपकी जैसी मनोकामना है उसकी पूर्ति हो, ऐसा ये अच्छा उपाय है। आप उन परेशानियों का सामना चुटकियों से कर देंगे। आपको क्या करना है कि गेहूं के आटे के अंदर थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गुरुवार के दिन गाय को खिलाएं। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जाएं खत्म हो जाएंगी।
और जल्द ही धन आगमन होगा। अगर घर के अंदर पैसा नहीं रुकता तो आप जल्द यानी कि ठीक हो जाएगा और इससे वो पैसे आने लगेंगे। इसके अलावा प्रतिदिन आपको चींटियों को आटे देने भी लाभकारी होता है। आपको क्या करना है कि गुरुवार के दिन जो घर के अंदर रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं, आटा बनाते ही उसके अंदर आपको चुटकी भर हल्दी मिलाकर थोड़ा सा पीला कर देना है और उससे बनने वाली जो पहली रोटी होती है उसे गऊ माता को भोग लगाना चाहिए। किसी भी रंग की गऊ माता हो, आपको उन्हें भोग लगाना चाहिए और गऊ माता ना हो तो गोवंश भी चलेगा, अर्थात कि नंदी महाराज भी चलेंगे। आपको इनको भोग लगाना चाहिए। निश्चित तौर पर गुरु ग्रह आपसे प्रसन्न होंगे, आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा तुरंत प्रभाव से चली जाएगी और आप अपने जीवन के अंदर एक नया बदलाव महसूस करेंगे। अब बात करते हैं अगले उपाय की। दोस्तों, कई लोग को मालूम नहीं कि शनि दोष उनको परेशान कर रहा है। वो भूल जाते हैं कि उनको मालूम नहीं चलता या वो अपनी कुंडली किसी को नहीं दिखाते। दोस्तों, अगर आपको अचानक किसी प्रकार की कोई दुर्घटना का भय रहना या फिर आपके परिवार के सदस्यों को भी शनि से संबंधित परेशानी आने लगती है तो शनिवार को काले कुत्ते को सरसों का तेल में चुपड़ी रोटी खिलाना चाहिए। न सिर्फ इससे शनि के संबंधित परेशानियां खत्म होंगी, बल्कि इससे आपके परिवार के अंदर का ऋण कर्ज भी खत्म हो जाएगा। इतना ही नहीं, आपकी हर परेशानी पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, सरसों का तेल डाल के रोटी खिलाना काले कुत्ते को अगर खिला दें या नहीं है काला कुत्ता तो कोई भी कुत्ता चलेगा। इससे आपके जन्म जन्मांतर की ऋण कर्ज भी चुक जाएंगे। दोस्तों, एक उपाय और करें। आपको क्या करना है कि शनिवार के दिन जब आप आटा गूंदें तो उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दें। तेल डालने के बाद फिर आप इसकी एक रोटी तैयार करें। फिर आप जिस व्यक्ति या जिस सदस्य से कोई भी परेशानी हो, चाहे नौकरी, व्यापार, किसी प्रकार के पैसे संबंधित कोई भी प्रकार हो, तो आप उसके सर से तीन बार उल्टे बार के और ले जाकर फिर आप काले कुत्ते को खिला दें या काली गाय को खिला दें। इससे आपके जीवन की सभी परेशानियां, सभी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी और जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, आटा गूंदते समय आटा गूंदते समय थोड़ा सा नमक डाल लें और नमक डाल के फिर रोटी तैयार करें। फिर आप इस रोटी को आप ले जाकर आप कुत्ते को खिला दें या गाय को खिला दें तो विशेष तो लाभ होगा ही होगा। साथ ही साथ अगर आप इस आटे की रोटी बनाते समय थोड़ा सा इसमें दूध डाल दें और दूध डालने के बाद फिर आप इसे यानी कि गौ माता को खिला दें तो इससे भी घर की आमदनी यानी कि आपकी किस्मत का ताला, जो बंद किस्मत का ताला है, खुल जाता है। आप जल्द करोड़पति बन जाते हैं, धन से मालामाल बन जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके घर में बासी रोटी बची है, बासी रोटी भी बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। बासी रोटी को फेंकना नहीं चाहिए, बल्कि ये एक बासी रोटी अगर आप अगले दिन खाएं, प्रतिदिन खाएं और इसमें थोड़ा सा आप गुड़ मिला लें, थोड़ी सी मिश्री मिला लें, थोड़ा सा घी मिला लें और इसे आप प्रतिदिन एक बासी रोटी खाएं तो आपके किस्मत का ताला खोलेगा। आप एक दिन इसे सुरक्षित रख लें, बढ़िया अच्छी जगह पर रख लें ताकि ये ख़राब ना हो, और अगले दिन इसमें थोड़े से घी, थोड़े से गुड़ और थोड़े से मिश्री डाल के बासी रोटी को खा लें तो आपके बंद किस्मत का ताला खोलेगा और आपकी किस्मत चमक जाएगी। तो दोस्तों, ये रोटी का उपाय ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी।